नमस्कार में हो चुकान बिंबर की खबरों में सबसे पहले डाती है नसर आज के मुखे समचार उपर शिक्षक शेत्र में हनमांगर जिला जून 2019 में भी पूरे प्रादेश में टॉप पर जिला मिश्पादन समीथी की बैठर में पुचान करी नशीली दवाओं वैवाइद पिसोर साही देकी रफ्तार सदर पुलिस नेखी कारवाई विक्षवरिती करते दो बस्ते दस्तया बाल विक्षवरिती के बीचे हनमांगर की गैंग के सकरी होने कर जाता है अब खबर पिस्तार से राजस्तार लोग परिवाहन की बसे आश नहीं चली बस ऑपरेटर ना जाहिस बढ़ाई गई टैक्स दरों के खिलाफ हरताल पर नहीं इस दो रांजिला परिवाहन कारियले के समाक्ष नारबाजी करते हुए धर्णा दियाक है बस ऑपरेटर ने स्टेज करेट्व अटैक्स दरों को लेकर अपनी मागों से डीटियों का अगत करवाया उनक्या पनस्वाब परिवेन विबाज परिवेन मंत्री अमारी मंगे मुरी करों हमारी मंगे मुरी करों बड़ी ओटैक्स बड़ोत्री अपिस दो राजस्तान लोक परिवान सेवा यानि लोक परिवान की बसों के संचालन पर बढ़ाई गई टैक्स दरों के खलाफ बस उपरेटर हरताल पर रहे और डीटियो कारियले की समक्ष धर्णा देकर विरोच जाता है बस उपरेटर का कहना था कि वे सरकार की मंशा को नहीं समझ पा रहे एक तरफ तो डीजल के दामों में बढ़ाउत्री की जा रही है दूसरी तरफ टैक्स दरों में बढ़ाउत्री करती गए एक तरफ सरकार लोग परिवहां सेवा के संचालन पर किसी तरह है कि टैक्स ये बढ़ाउत्री नहीं करती दूसरी और धाई गुणा टैक्स बढ़ादिया खै वो प्रधान राजीव कुमार का कहना था कि भी बार बार सरकार तक अपनी बात पहुचाने का परियास कर रहे हैं लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही बताया गया कि राजे सरकार के और से स्टेज कैरिज बसों का 300 किलोमीटर का स्लैब बनाते हुए प्रतिमाह 10,000 की जखे पर 19,000 रुपए टैक्स प्रतिमाह कर दिया गया है जबकि टेस्ट बरहोतरी देखती हुए स्टेज के अरिज बसों कि ओपरेटर ने 300 किलोमेटर की जगह 100, 200 वा 300 किलोमेटर क्लैब बनाने की मांगे थी लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई बसों का कैना था कि यदि उनकी सुनवाई नहीं हुई तो वे अंदूलन के लिए तैयार है क्योंकि सरकार की महिशा बसों का धंदा चौपट करने की है अमारी बस ओपरेटर यूनियन अनमानगड की तरफ से ये दर्नापरदसन किया जा रहा है कल हमने 29.7.2.19 को आज के लिए सारी बसे बंद करके केवल अनमानगड के नहीं गंगा नगर, बिका नेर, मोर, रावसर, बादरा और राई सीनगर तकात की बसे सभी बंद करके सरकार को इस संदेश पहुचाने की एक आगरे किया था भी हमारी जो टेक्स बड़ोतरी है वो नजाइज कर दीगी है एक तरफ तो आप विधान सभावे ये ब्यान देते हो भी हमें किसी प्रकार का कोई टेक्स नहीं ने लगाया है और हमारे यहां टेक्सों के अंदर डाइगुना वृदी करके हमारे को बस ओपरेटरों को उजाड करने का एक प्रोग्राम इनोंने किया है जिसे हम इस अब बस ओपरेटर बड़े नराज है इस सरकार से भी इस तरह से अगर आप टेक्स बढ़ाओगे आप कुछ तो देखो डीजल इतना बढ़ा दिया इंशुरेंस इतने बढ़ा दिये हैं फिटनस बढ़ा दिये हैं फिटनस पहले एक साल का पैसे लेते थे अब दो साल के फिटनस का रेट कर दिया है और पैसे फिटनस एक साल की दी जारी है कुल मिला के बस ओपरेटर के साथ इतनी मलब नजायज सरकार द्वारा नीतियां निर्दारित की जा रही है भी एक तरह से सरकार की मंसा यह लगती है भी सरकार हमारी बस से बंद करवाना चाहती है ताकि हम कोई और अपना बिजनस देख ले पता नहीं सरकार की दिमाग में ऐ कोई सरकार की यहां के लोगों को लूट के खा रहे हैं हम अपना भी घर चला रहे हैं और सभी को अपनी प्रवैन वेवस्ता भी बहुत सो चारू रूप से जारी रखे हुए हैं लेकिन किसी प्रकार की कोई सुनवाई नहीं की गई है कल से हम डीटियो साहब से बात करके आ बस ओपरेटर है तो जिला परवैन विभाग है बस ओपरेटर नहीं होएंगे तो जिला परवैन विभाग और इतना सरकार का खर्चा करने का फाइदा क्या है अमारी सुनेंगे नहीं तो हम आगए अपना परदेश सतर के ऊपर अगर सरकार हमारी नहीं सुनेगी तो हम पूरा जैपुर लेवल के उपर पूरे राजस्तान सरकार की बसे बंद करवाएंगे और सरकार को दिखा देंगे भी बस लेवल के पिटनेश के समयं पर हमांके पेलिया जाए ही है य से जब तक हमोंबमेंट में रिटर्र में रहेंगा तब तक हम पاث्लो करेंगे सίसल तरफомatar और स्पेत युछ से मामला में नहीं क direction आए उनकी बात ओल्ग इसाए whip लिए समझ लिए ये मैं उनको इस्टेट को फॉर्वर्ड कर दूँगा मेरे आला धिकारी को और मेरे राज्य सर्कार के परतिमी दियूँ उनको मैं अउगत करा दूँगा समगर शिक्ष्या अभ्यान के अंदरगन जिला निश्पादन समीती की मासिट बैठक एलियम अशो कुमार असिचा के अधिक्ष्टा में हुई समगर शिक्ष्या अभ्यान के अंदरगन जिला निश्पादन समीती की बैठक एडियम अशो कुमार असिचा के अधिक्ष्टा में हुई बैठक में CDEO तेजस्तिं गदराणा ने बताया कि शिक्ष्या के शेत्र में हनुमानगर जिला वर्ष्य 2018-19 में पूरे राजस्तान में टॉप पर रहा था अब वर्ष्य 2019 के अंतरगत अप्रेल से लेकर जून 2019 तक भी पूरे राजस्तान में जिला टॉप पर चल रहा है ADM और नीजी स्कूल प्रतिनिदी तरणवीजे ने शिक्ष्या विभा के अधिकारियों को इसके लिए बाधाई थी बैठक में गदराणा ने बताया कि स्कूल के मैदानों की साफ सफाई नहीं हो पाती इनकी सफाई मनरेगा की जरीए करवाने की मांग रखी तो ADM ने इसका प्रसाव तियो जिला परिशत को भीचवाने के नर्देश थी 42 से स्कूलों में ICT लैब नहीं होने की जानकारे देने पर ADM ने ये लैब जन प्रतिनिदियों की साहियोग से खुलवाने की बात कही इसके अलावा बैटिक में ADM ने सरकारी स्कूलों की उपर से गुजर रही हाई वाल्टेज विदुत लाइन को शिफ्ट करने के लिए बिजली विभा के अधिकारियों को भी नर्देश शित किया बैटिक में टिबी के कस्दूरवा गांधी आवासिय विद्याले में डिस्ट्रिक मिंडल फंड के जरीए नौला की लागत से अगंतु कक्ष, दोला की लागत से फरनीचर और तीनला की लागत से दिवार उची करवाने का प्रस्ताव रखाग है महात्मा गांधी अंग्रेजी माध्यों में स्कूल की प्रिंसिपल गुर्मी सिंग ने मांग रखी कि स्कूल परिसर में पानी भरने की समस्या है, साथ ही मुखे द्वार और दिवार का भी काम करवाया चाना है इसको लेकर एडियम ने नगर परिश्यत के अधिकारियों को पानी ठायने की समस्या का निश्पादन करने और बाके के कारियों को डियम एफटी के जरीए करवाने के लिए प्रस्ताव भीचवाने को कहा बैटिक में गदराना ने बताया कि आज भी जिले में 40 स्कूल ऐसे हैं जहां विद्यू करेक्शन नहीं है डिमांड नोटिस भारे हुए हैं लेकिन करेक्शन नहीं हो पा रहे इसमें सभी सम्मंदित जिला सरीय अधिकारी उस बालसाबा में पाहुचें नीजी सहस्तान प्रतिनी धी तरण विचे ने का कि जिस तरह से शिक्षा की शेत्र में जिला पूरे राजस्तान में पिछले डेड साल से है यह हम सब के लिए गवर्व की बात है बैठक में एडियम अशोक कुमार असीजा के अलावा, CDEO, तेजसिंग गदरणा, प्यारो सुरेश बिष्णोई, DEO प्रारंभिक प्रवेन भूशन, नीजी सहसान के प्रतनी धी तरण विचे, ADPC कुलवन सिंग, सभी ब्लोग के CBO, APC जितेंडर बटला, समेत अन्य विभा बैठी पर रोग थाम नहीं लगी है, ताजा मामला, DTO कारियाले के पाहर, दो बच्चों दोरा भिख्षावरिती करने का है, सुष्णा पागर पहुँची, बालकल्यान समेती की टीम ने इन बच्चों को दस्तयाब किया है, हनुमानगण में बाल भिख्षावरिती की दस्तयाब किया, इस मौके पर जब बच्चों को अलग-अलग नाम से दो मही लाओं और एक पुरुष द्वारा आवास देकर बुला गया, और बच्चों ने भागने का परियास किया, इसके बाद उपसी जनों ने उन संदिक्दों को पकड़ने की कोशिश की, लेकिन वे कहना था कि गैंग के रूप में बच्चों से भिक्षय अवरिती करवाई जा रही है, समीथी की और से एक बालक और बालिका को दस्तयाब किया गया है, पूश्टाश में पता चला कि ये 14 भेन भाई हैं जो भिक्षय अवरिती से जुड़े हैं, बताया गया कि भिक्षय में आया पैसा ये बच्चे अपनी दादी के पास जमा करवाते हैं और इनके माबाब पंजाब में हैं, ये बच्चे शिक्षा से भी नहीं चोड़े हैं, अजियक्षे जोदा सिंग ने बताया कि अब इन बच्चों के परिजनों के खिलाफ नियमानुसार कारवाई की जाएग जरिये मुख्बिर सुचना मिली कि डीटी ओफिस कारे लेके आज पास में जो चाय की दुकाने और जो कलाइंट्स वेगरा यहां आते हैं, उनके यहां पांच-चार बच्चे हैं जो बिक्षा वर्ति का कारे करते हैं, तो हमने दो बच्चों को दस्तियाब किया हैं और उन सुचना पांशेर् आजब के लेकर जाते हैं और घर मेरे दादी है उसको लेकर उनको लेकर जयते हैं, हमने उनके साथ एक हमें मैशूस होएग इंक वह जोड़े हुए नहीं हैं, तो अभी उनको दस्तियाब करके हमारे बाल क्लांट समित्य ओपिस लेकर जाएंगे, ऑर हम एक जैन्स था, उन्होंने उनको आवाज लगाई भी जगू जगू आ जो तो वो देखके भाग गे, उनके पिछे काफी लोगों ने प्रियास किया उनको पकड़ने के लेकिन वो पकड़ में नहीं आए, तो एक बहुत बड़ी गेंग है जो अनमान गेंड में इन बच्चों को बच्चों से भिख्षयवर्ती करवारी है, तो हमारा बाल के लिएंग समीति का ये दहा है कि हम इनको बच्चों को भिख्षयवर्ती से रोका जावे और इनको सिक्षक से साथ जोड़ा जाए, और पतरकार मोदेओं का मैं बहुत बहुत धन्यवाद देंगा कि मादक पदार्टों की तसकरी वे आबाइध हधियारों की खिलाफ चलाय जा रहे है, अभियान के दहें सदर्थान पुलिस ने कारवाई करती हुई नशीली टेबलेट, आबाइध पिस्तॉल, चार जिंदा कार्थूस के साथ एक लिवक को किरफ्तार किया है, गल्ध हुलिक सदर्थान पुलिस ने मादक पदार्थों की खिलाफ कारवाई करती हुई धोलिपाल के नस्दीक अंडरपास के निकट धोलिपाल निवासी सुशिल कुमार को खिरफ्तार किया है, पुलिस ने सुशिल नायक के कबजे से मोटर साइकल, सहीद, नशीली टेबलेट, आवैध पिस्तॉल, चार जिन्दा कार्थोस भी वरामत किये हैं। मोटर साइकल के ग्रफदार किया जाकर, मोटर साइकल के ग्रफदार किया है, वह अनुसंदान श्रीमान ऐसे चोशाब टाउन को दिया गया है। मोटर साइकल के ग्रफदार किया हैं। वह एक अलग चीज है। मैं नहीं सोशता हैं कि मेरा रिटारर्मेंट हो रहा है। क्योंकि यह एक सामालेंप्रग्रीया है और इसके लिए नो इक कुल्टा है जो क HOW दाइमत्स कुछ मुझे लगा था जिसके कारेम जुए क 흥े काम हम नहीं कर वा रहे थे उससे मैं न को कर फो कि फ्रील गयर में हम अंतर भर साथियों यह जो पन्द है लेक्चिरर शिफ्टा बहुत ही शानदा यानि हमारी लाइफ का यानि मेरी लाइफ का सबसे बढ़िया समय जो था वो व्याक्याता बढ़ना था मेरे साथ मेरे यह साथी रहे हुए सभी यह उपसित हैं इनके साथ जो समय भी ता बहुत ही अच्छा और यूँ कहें कि उस समय की यादेर आज भी इस विद्याले के अंदर वैसी की वैसी ता जाए साथियों उमर के साथ साथ बढ़ के लिए हमने पाफी लड़ाएगी संद के साथ हम शुरू से जुड़े रहे और संक के द्वारा ही हमने सबसे पहले जो है यह गेस्टेट पोस्ट हासिल ली पहले रायका तह पर गेस्टेट नहीं था खुदकाफी लड़ाई के बाद संगर्ष के बाद हमें गेस्टेट पत्र जिला शिक्षा अधिकारी माध्यमिक राजेंदर सिंग यादव 31 जुलाई यानि बुद्वार को सिवा निर्विर्थ होने जा रहे हैं हनुमानगड़ी में उनके तीसवर्षों के कारेकाल की सारहना करती हुए शिक्षा जगत में उनके सहयों की यादों को ताजा करती हुई रैसला की और से विदाई सामाहरों का आयोचन फोर्ट इसकुल में हुआ जहां डी-इओ को साफा पहना कर उनका सम्मान किया है बताया गया की डी-इओ सुरू से रैसला से जुड़े रहे हैं ऐसे में रैसला संग उनका आभारी होने के साथ सम्मान करता है इस मौके पर डी-इओ यादव ने अपने कारेकाल से जुड़े प्रोचक पलों को करने के बाद, कल 31 दुलाई को वो सेवा निवर्त हो रहे हैं, इस सेवा निवर्ती के अवसर को और चेज समर्ती यादास्त बनाए रखने के लिए आजगा ये कारेकरम विदाई समारो किया गया, जिसमें स्रीमान जिला शिक्षा दिकारी मादेम मुख्याले राजेंदर जो रेसला से व्यक्यता से आज इस पद पर डियो पद पर पहुंचे हैं और यहां से नमानकर से सिवा निवर्त हो रहे हैं, रेसला को इन्होंने बहुत अच्छा योगदान दिया है, संग्ठन को मजबूत करने में इन्होंने बहुत अपना समय व्यतित किया है, इसलिए रेसला प्रिवार इनका हार्दिक अभिनंद करता है, अभार व्यक्त करता है, और यह उमीद करता है कि सेवा निवर्ति के बाद भी वो रेसला संग्ठन को उचाहियां परदान करने में अपना सेयोग देते रहेंगे। बिमा में पहले की धर रहें रखते हुए स्वेचिक बिमा किया जाने की मांगी गए। पहले की बांती फसली रिंड जो सायकरी समीचियों के मादम से दिया जाता था। उसी नुरूप दिया जाए और उसमें जो फसल भीमा है वो स्वेचिक किया जाए। कमरिशियल बैंकों से जो भीमा काटा जा रहें वो भी एक तरीके से किसानों के उपर अत्यचार है तो हम इसका विरौद करते हैं और किसानों के सुबह से फोन आ रहे हैं। इस फसल भीमा का ये जो बार बिना वज़े से किसानों के उपर डाला जा रहा है ये एक तरीके से किसानों के साथ एन्या है दोनों सरकार है बीजेपी और कांग्रेस किसानों के साथ लूट मचा रही है और इस लूट में किसान दिन बे दिन पिस रहा है और हमारी सरकार से और एमेडी मोदे और कलेक्टर साब से यही मांग है किसानों के गुसे को देखते हुए यदि आगामी ये इसका समादा नहीं हुआ तो किसान सड़कों पर उत्रेंगे जिसकी जुम्हेवरी परशासन और सरकार की होगी मैं बारतिया किसान संग जिला देक्स होने के नाते मेरा अदाई तो बनता है कि मैं किसानों की ओवाज को परशासन के और सरकार के समक्ष रखूँ और इसके समादान के लिए ये इगर को समादान नहीं किया गया तो हम उनके साथ कंद से कंदा मिलाका लड़ने को त्यार समाचार अभी और भी हैं रिखते हैं दिन हुदर के ख़बरें नहीं है मारिनाम में 145 विध्यार्थियों ने महराजा गंगा सिंग विश्व विध्यालय की वरियता सुची में स्थान प्राकर एक नया कीर्तिमान स्थापित किया है महा विध्याले कॉर्परेट वर्ल्ड को ध्यान में रखते हुए समय समय पर विध्यार्थियों के लिए केरियर गाइडन्स सेमिनार आयोजित करवाता है महा विध्याले में सभी प्रायोगिक विश्यों की सूसर्जित लैबोरिटरीज, प्लेग्राउंड तथा ट्रांस्पोर्ट आदी की सुविधाएं उपलब्ध है रास्य आयमे संगर समीटी के नेने के अनुसारे कत्ति सुलाई को सुभद 6 बचे से 1 अगस तक अपात काले सेवाओं को छोड़का शेष मेडिकल सेवाओं का हनुमंगर आयमे त्वरा भहिशकार किया जाएका यह चानकारी आयमे के आज़े अज़े अज़ दॉक्टर निशान बत्रा में थी टाउनों से राज़के जिलास्पताल से शिवबाटिका में गोलेना का आशिरवाद प्राथ करने के लिए खीर का प्रसाद वित्रित किया गया बता गया कि डॉक्टर्स के सायोग से खीर का प्रसाद बना कर वित्रित किया गया है इस मौके पर जिलास्पताल आने वाले मरीजों के अच्छे स्वास्य और सुख्य मुरतिकी काम डाखी गये चार अगस को बीकाने में आयोजित प्रोफेसर ललित किशु अचत्रुएदी स्मृति में राधिस्तान गौर्फ सिवर समान समानों का अयोजन किया जाएगा समारों में खेल जगत की संभाग के प्रतिवा दोनाचार आवाडी आडिसिंग को इस सम्मान के लिए अमल देत किया गया है समारों में उन्हें खेल प्रतिवा के रूप में सम्मान किया जाएगा कारिकरम में नेता प्रतिपक्ष पुलाब जिन काटार किया राचे मंत्री आजुनरा मेगवाल सहील कई दिगर्ज नेता श्यामिर कुंखे गगर में 9 हमेच के पास अग्यात वक्ति की लाश मिली है ऐसा यानिल कुपा ने बताया कि सुचना मिले पर अग्यात वक्ति की उम्र लगब पचास वर्ष है इस समझ में यह दि कोई भी जानकारी मिलती है तो यह मौश्री में शव की शिनाक की जा सकती है अग्यात वक्ति की लाश मिली जिसके दाड़ी बढ़ी हुई है और बाल लंबे है और अग्यात वक्ति की लाश को हमने राज्कियाच की सल्य के मोर्चरी रूम में रखवाया गया है और जिस पर हमने एक मरग दर्ज की गई है जिसकी जानक जारी है और यदि किसी की कोई गुम हुआ है इस हुलिय का वक्ति तो वो मोर्चरी रूम में जाकर आज की सल्य में जाकर अब देख सकता है इसकी उमर करीब 50 पचास के करीब है नहीं नहीं कोई ऐसे है लगता है कि पीछे से कहीं गिरा है या तो कोई छोट के निशान नहीं है टेगा बोडी पर और सिखिसा समधा समाथ तो ही रोटा मदेखतरी समाशवार नमस्कार